हाय यूट्यूब फैमिली, अगर आप 12th में हैं या 12th कंप्लीट कर चुके हैं और एक अच्छे कोर्स के बारे में तलाश कर रहे हैं और अच्छा कैरियर स्टार्ट करना चाहते हैं, अपने सपनों को उड़ान देना चाहते हैं, तो आज हम आपके लिए लेकर आए एक बेस्ट कोर्स जिसके बारे में हम आपको बताने जा रहे हैं, जिसके बारे में आप जानकारी लेकर अप, अपना एक अच्छा कैरियर शुरुआत कर सकते हैं और अच्छी खासी सैलरी भी पा सकते हैं। अगर आप भी एरोप्लेन्स को देख के मन में जिज्ञासा होती है, काश हम भी इसमें ट्रैवल कर सकते हैं, काश इसे छू सकते हैं, इसके पास अपना फ़ोटो क्लिक कर सकते हैं, तो इसी के बारे में एक अच्छा सा कोर्स लेकर आए हैं जिसके बारे में आपको हम जानकारी देने जा रहे हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। हम बात कर रहे हैं B.sc Aviation course के बारे में। B.sc Aviation course airline से रिलेटेड है। तो चलिए इसके बारे में जानकारी लेते हैं कि क्या इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, यानी एडमिशन का क्या प्रोसेस है, सैलरी पैकेज क्या है, कौन सी कंपनी में आपकी हायरिंग होगी, इंडिया के टॉप कॉलेजेस कौन है, इसके बारे में फुल डिटेल्स के साथ चर्चा करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल, आपको एडमिशन क्राइटेरिया में 10+2 में 50% से मार्क्स अबव होना चाहिए और पीसीएम स्ट्रीम होना चाहिए, यानी फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ, और आपके मिनिमम मार्क्स 50% से अबव होना चाहिए। 50% से अबव मार्क्स होने के बाद ही आप इसमें एडमिशन ले सकते हैं। सबसे बड़े मज़े की बात यह है कि इस कोर्स में आपका एडमिशन मेरिट बेस पे होता है, यानी इसमें एंट्रेंस टेस्ट की ज़रूरत नहीं होती। मेरिट बेस पे आप इस कोर्स में एडमिशन ले सकते हैं। जो students diploma in information technology, computer science, electrical science और मशीन से जो भी कोर्स किया है या डिप्लोमा किया है वो भी इस कोर्स में अप्लाई कर सकते हैं। यह कोर्स 3 साल का होता है, यानी ये, ये एक यूजी प्रोग्राम है और इसमें 6 सेमेस्टर होते हैं। एवरेज एनुअल फी इसकी है 1 से 6 लाख पर ईयर। इस कोर्स को करने के बाद आपकी सैलरी 2 से 9 लाख पर ईयर हो सकती है, यानी गवर्नमेंट सेक्टर में आपका जॉब होने पे 2 से 4 लाख पर ईयर सैलरी हो सकती है और अगर प्राइवेट सेक्टर में आपका जॉब लगता है तो आपका सैलरी 5 से 9 लाख रुपये पर ईयर हो सकती है, जो कि एक अच्छी खासी सैलरी है। B.sc Aviation course करने के बाद आप 2 से 9 लाख के बीच सैलरी पा सकते हैं, जो कि एक अच्छी खासी सैलरी B.sc Aviation course करने के बाद से कंपनी के द्वारा प्रोवाइड कराई जाती है। यह कोर्स करने के बाद से आप aviation consultant, air traffic, ATC, cargo operation manager, aircraft maintenance manager, pilot, ETC post पे आप कार्यरत हो सकते हैं, जो कि इंडिया में इस पोस्ट को काफ़ी ज़्यादा तवज्जो प्राप्त है। इन सभी पोस्ट पे आप कार्यरत होके आप अपनी सेवा दे सकते हैं। अब हम बात कर रहे हैं B.sc Aviation course पे इंडिया के टॉप कॉलेजेस के बारे में। इंडिया के गवर्नमेंट सेक्टर की कॉलेजेस के बारे में चर्चा करते हैं। First of all NIMS university, second Indira institute of aircraft engineering, third of all Hindustan institute of technology. अब बात करते हैं प्राइवेट कॉलेजेस के बारे में। प्राइवेट कॉलेजेस में है A I A S Mumbai, M I P S education Delhi, I G I A Chandigarh, H I T S Chennai, Vels University Chennai. इन सभी टॉप कॉलेजेस में आप एडमिशन लेके B.sc Aviation course कर सकते हैं। कोर्स को करने के बाद कौन सी कंपनियां हायरिंग करती है, उसमें है Hindustan Aeronautics, SpiceJet, Jet Airways, IndiGo, H C L, I B M, Ircon India and Combat Aviation. ये सभी महारत्न कंपनियां हायरिंग करती है। B.sc Aviation course करने वालों के लिए बहुत ही अच्छा स्कोप है इन सभी महारत्न कंपनियों में काम करने। इस समय B.sc Aviation course बहुत ही ज़्यादा डिमांडिंग कोर्स है। अगर आप भी B.sc Aviation course करना चाहते हैं तो इसकी तैयारी में जुट जाइए। वर्तमान परिस्थिति के अनुसार नॉर्मल कोर्स करने पे आदमी को जॉब मिलने वाला नहीं है और गवर्नमेंट सेक्टर की जॉब ना के बराबर हो गई है, तो आपको अच्छा से अच्छा कोर्स और टेक्निकल कोर्स करना पड़ेगा जिसके कारण आपको कोई जॉब मिल सके। आज हम आपके लिए लेकर आए थे B.sc Aviation course, जिसके बारे में हम आपको फुल डिटेल्स बताएं। अगर आप भी B.sc Aviation course करना चाहते हैं तो इसमें ज़रूर एडमिशन लें। अगर, अगर इसी तरह किसी और कोर्स के बारे में जानकारी लेना चाहते हैं तो हमें कमेंट ज़रूर करें। तब तक के लिए धन्यवाद।